मैं बाज हूँ, तूफान हूँ या फिर अधूरा गीत। दोस्तों, ज़िंदगी का आखिरी पड़ाव है मौत। ज़िंदगी की अंतिम महबूबा भी है मौत। यूँ तो इस दुनिया में जो भी आया है उसे एक न एक दिन जाना होता है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो जाते जाते भी अपने पीछे ज़िंदगी जीने के अपने बेमिसाल तरीके छोड़ जाते हैं। मैं बात कर रहा हूँ बॉलीवुड सिनेमा के एक ऐसे देदीप्यमान सितारे irfan khan की, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे। वो अब बस सिर्फ यादों में टिमटिमाते रहेंगे। स्टारडम और ग्लैमर की दुनिया को गले लगाने के बजाय हर किरदार में ज़िंदगी फूंक देने वाले इस अभिनेता के संघर्षों की कहानी हर उस आम लड़के के सपनों में जान फूंक सकती है जो अपने दम पर कुछ पाना चाहता है, कुछ मुकाम हासिल करना चाहता है। बॉलीवुड की दुनिया में कोई गॉडफादर नहीं होने की वजह से इरफान को वह जगह बहुत देर से मिली जिसके हकदार वो बहुत पहले से थे। लगभग एक दशक के लंबे संघर्ष के बाद इरफान की काबिलियत को पहचाना गया, लेकिन खास बात यह कि इरफान ने कभी हिम्मत नहीं हारी, न बॉलीवुड में न जिंदगी की आखिरी लड़ाई में। irfan khan neuroendocrine tumour नामक गंभीर बीमारी से पीड़ित थे। यह एक ऐसी बीमारी है जो रेयर ऑफ the rare होती है, लेकिन बीमारियों का क्या, वो तो निर्मम होती है ना। उन्हें इस बात से क्या फर्क पड़ता है कि वो उस इंसान के दिल की खूबसूरती का पता कर लें जिन्हें वो पकड़ने वाली हैं। खैर, बॉलीवुड के संघर्षों से कहीं ज़्यादा जिंदा दिली से इरफान इस बीमारी से भी लड़ते रहे। वे एक सच्चे योद्धा थे, सच्चे वॉरियर, एक सच्चे इंसान भी। उन्होंने दुनिया को यह बताया कि विपरीत से विपरीत हालात में भी हम कैसे पॉजिटिव रहकर ज़िंदगी की हर चाल का welcome कर सकते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें जो हमारे हाथ में नहीं और जिन्हें हम बदल नहीं सकते, बेहतर है कि हम जिंदा दिली और पॉजिटिविटी से उनका सामना करें। इरफान ने वही किया। इरफान के संघर्ष और ज़िंदगी के प्रति उनके प्यार को दर्शाने वाली उनकी एक अद्भुत चिट्ठी मैं आप सबके सामने पढ़ना चाहूँगा। इरफान, इस बात को कुछ समय बीत चुका है जब मुझे पता चला कि मैं Neuroendocrine cancer जैसी गंभीर बीमारी से पीड़ित हूँ। मेरी शब्दावली में यह एक नया नाम था।
मुझे पता चला कि यह एक दुर्लभ बीमारी है। वहीं इसके इलाज के बारे में भी ज़्यादा जानकारी नहीं थी। अभी तक मैं तेज रफ्तार वाली ट्रेन में सफ़र कर रहा था। मेरे कुछ सपने थे, कुछ योजनाएं थी, कुछ इच्छाएं थी, कोई लक्ष्य था। फिर किसी ने मुझे हिलाकर जगा दिया। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो टीसी था। उसने कहा, आपका स्टेशन आ गया है, कृपया नीचे उतर जाइए। मैं कंफ्यूज था। मैंने कहा, नहीं नहीं, अभी मेरा स्टेशन नहीं आया। उसने कहा, नहीं, आपको अगले किसी भी स्टॉप पर उतरना होगा। इरफान ने आगे लिखा कि वह अपने इस डर और दर्द की बात अपने बेटे से करते हैं। वह अपने बेटे से कहते हैं, मैं किसी भी हालत में ठीक होना चाहता हूं बेटा, मुझे अपने पैरों पर वापस खड़े होना है। कुछ हफ्ते बाद मैं एक अस्पताल में भर्ती हो गया। बेइंतहा दर्द हो रहा है। मैं जिस अस्पताल में भर्ती हूँ उसमें बालकनी भी है, बाहर का नज़ारा भी दिखता है। वहीं सड़क की एक तरफ मेरा अस्पताल है और दूसरी तरफ लॉर्ड्स स्टेडियम। वहाँ विवियन रिचर्ड्स का मुस्कुराता पोस्टर है। इरफान, जाते जाते आपने यह बता दिया कि मौत का मुकद्दर तो अपने हाथ में नहीं, लेकिन ज़िंदगी से प्यार करना कोई आपसे सीखे। अलविदा इरफान, वैसे तो इस दौर में रहता नहीं है कोई, वैसे तो इस दौर में रहता नहीं है कोई, ऐसे गए हो तुम कि जाता नहीं है कोई, ऐसे गए हो तुम कि जाता नहीं है कोई।